so guys game के अंदर rampage event तो चली रहा है आपको पता ही होगा and guys यहाँ पे इस event के अंदर आपको बहुत सारे rewards देखने को मिल रहे है जहाँ पे आपको बहुत सारे rewards बिल्कुल free के भी देखने को मिल रहे है and guys यहाँ पे मैं आपको दिखा दू अपना mailbox यहाँ पे free fire ने मुझे कुछ और rewards send किये जो मैं आपको बताऊंगा आपको कैसे मिलेंगे किस event में देखने को मिलने वाले and guys यहाँ पे सारी चीजे आपको बताने वाला हूँ और guys आप उस event को यहाँ पे देखो हमारा जो rampage event है वो open नहीं हो रहा है तो यह वाला event कब open होगा and guys कैसे आप इस event को complete कर सकते तो वो भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ और हाँ guys यहाँ पे एक चीज बता दू अभी fact का वीडियो आने वाला था तो unfortunately fact का वीडियो आपको next day देखने को मिलेगा तो guys यहाँ पे यह वाला event कब open होगा कैसे आप complete कर सकते हो सारी चीजे इस वीडियो में बताने वाल ठीक है तो वीडियो बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है बिल्गुल भी स्किप करके मत देखना लेकिन यहाँ पे वीडियो स्टार्ट काने इस पहली में आपको बता दूँ अगर आपने अभी तक कि इस वीडियो को लाइक नहीं क्या तो बहुत ज्यादा मे इनक्यूबेटर आया YM60 का तो यहाँ पे मुझे उसके चार गन स्किन मिल चुके है जो चारो के चारो इनक्यूबेटर के अंदर है तो मैं इनको सिंपल सा सबसे पहले क्लेम कर लेता हूँ एंड गैस आपको इनका एबिलिटी वगेरा पूरा दिखाने वाला हूँ ठीक है आपको एक इवेंट में देखने को मिलेगा जो 21st को आने वाला है 21st June को आने वाला है तो उसके लिए आपको diamonds देने पड़ेंगे और यह वाला costume देखो यह वाला costume भी इन्होंने मुझे दे दिया बट मैंने Faded Will से इसको निकाल लिया था आपको पता होगा Faded Will के अंदर यह वाला costume आया हुआ है ठीक है उसके साथ यहां आप यह वाला जो backpack है यह आपको top up event में देखने को मिलने वाला है क्योंकि top up event आने वाला है 16 June को तो यह वाला backpack और यह जो costume और katana इनके लिए आपको diamonds देने पड़ेंगे top up करना पड़ेगा तो 2 reverse katana और जो bundle है यह आपको 21st को mechanism event आने वाला है उसमें देखने को मिलेंगे और backpack आपको top up event में देखने को मिलने वाला है और यह वाला bundle आपको fedded wheel के अंडर देखने को मिल गया था ठीक है guys तो चलो यार अभी चलता है हम कहां पर अभी हम बात कर लेते इस event की उसके बाद मैं आपको guns की ability दिखा देता हू और वहाँ पर और भी items दिखा देता हूँ तो यहाँ पर यह वाला जो event 18 June को open होगा इसके mission आ जाएंगे 18 June को और हो सकता है कि mission अगर आपकी समझ में ना आ है तो मैं आपको video बना के देदूँगा कैसे आप missions को complete कर सकते हो और यहाँ पर देखो इसमें जो आपको rewards लगे है तो चलो अभी सीधा हम collection के अंदर चलते हैं यहाँ पर backpack देख लेते हैं backpack देख क्या लेते हैं भाई सबसे पहले equip कर लेते हैं तो यहाँ पर देखो कुछ इस तरीके का backpack हो एंट level two, level one आप देखरो पीछे कुछ इस तरीके का लगेगा और यहाँ पर देखो कुछ double damage का है guys ठीक है यह मुझे top वाला लग रहा है size से और उसके बाद यह double rate of fire का है और यहाँ पर यह single range है और इसका armor penetration है उसके बाद यह वाला damage है double range है और चलो मैं यहाँ पर double rate of fire वाला equip कर लेता हूँ और इसको show in lobby कर लेता हूँ उसके बाद world section में चलेंगे यहाँ पर bundles पर चलेंगे और bundles पर यह वाला costume हमें मिला और काफी लोगों की demand थी कि बाई लड़कियों की demand थी कि यह costume कब आने वाला है तो मैं आपको बता दूँ 21st को mechanism event आएगा जहाँ पर आपको katana और यह bundle मिलने वाला है और guys weapons के अंदर चलेंगे यहाँ पर मैंने आपको katana तो दिखा लेते हैं guys ठीक है तो I hope मैंने आपकी सारी चीजे बता दी और guys हाँ fact का वीडियो कल देखने को मिलेगा और मैंने आपको जैसे बताया था तो fact की series भी चल दी हमारे चैनल पर साथ ही साथ event की वीडियो भी आ रहे है ठीक है guys तो I hope like this video and don't forget to subscribe तो चलो यार बाई बाई